Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 7 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। जिंदगी में रिस्क लेने से कभी डरो मत, हार भी गए तो सीख ही मिलेगी। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has been appointed by the United Nations Human Rights Council as the world's first independent expert on human rights and climate change? संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद ने मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन के लिए दुनिया का पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया है डॉक्टर इयान फ्राई को किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से हम बात करें इनके बारे में तो संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद ने डॉक्टर इयान फ्राई को मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन के लिए दुनिया का जो पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ के रूप में इन्हें अपॉइंट किया है। डॉक्टर फ्राई को 3 साल के लिए ये अपॉइंट किया गया है और इनके पास तुवालू और ऑस्ट्रेलिया की जो डबल सिटीजनशिप है ये इनके पास है और पद संभालने वाले पहले इयान फ्राई होंगे जिनके पास ऑस्ट्रेलिया और तुवालुअन दोनों की जो नेशनलिटीज है ये इनके पास है। और मानव अधिकार और जलवायु परिवर्तन के लिए विशेष प्रतिवेदक इस पद की बात करें तो ये यूएनएचआरसी द्वारा अक्टूबर 2021 के अंदर ये बनाया गया था और नए स्वतंत्र विशेषज्ञ के पास अचानक और धीमी गति से शुरू होने वाली आपदाओं सहित जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों का अध्ययन और पहचान करने का जनादेश होगा। चलिए टॉप 5 इंटरनेशनल प्लेसमेंट की हम बात कर लेते हैं। Who has become the new Secretary General of Shanghai Cooperation Organization? तो ये बने हैं झांग मिंग बने हैं। Who has become the new Chief Economist of International Monetary Fund? तो ये कौन बने हैं? ये बने हैं पियरे ओलिवियर गॉरिचंस बने हैं। Who has been appointed as the new chairman of Financial Action Task Force? तो ये बने हैं T Raja Kumar. New chairman of International Rubber Study Group, तो ये बने हैं K N Raghavan. Who has become the new president of the International Olympic Committee Athlete Commission? तो ये बनी है Emma Terho. Second number question है, who has launched a campaign called Operation Available against illegal ticketing?
किसने अवैध टिकटिंग के खिलाफ ऑपरेशन उपलब्ध नामक एक अभियान चलाया है? तो ये चलाया है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सर्विसेज के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ऑपरेशन उपलब्ध जो ऑपरेशन अवेलेबल है, इसके बारे में हम बात करें तो लंबी दूरी की ट्रेन सेवाओं की बहाली के बाद ऑपरेशन उपलब्ध पुश शुरू किया गया था और इस उम्मीद के साथ कि त्योहार और गर्मी की भीड़ के परिणाम स्वरूप आरक्षित ट्रेन टिकटों की मांग में तेज़ी से वृद्धि होगी और प्रतिक्रिया के जवाब में रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ ने अपने प्रयासों को बढ़ाया है और मार्च 2022 में दलाली के खिलाफ एक अखिल भारतीय अभियान शुरू किया है, जिसका नाम रखा गया है ऑपरेशन अवेलेबल। चलिए डिटेल से बात करें तो रेलवे सुरक्षा बल ने अवैध टिकटिंग पर एक महीने तक चलने वाले अखिल भारतीय अभियान के तहत एक हज़ार चार सौ उनसठ दलालों को हिरासत में लिया है और तीन सौ छियासठ आईआरसीटीसी एजेंट आईडी और छह हज़ार सात सौ इक्यावन व्यक्तिगत आईडी को भी इन्होंने ब्लॉक कर दिया है। रेलवे विभाग की ओर से इस बात की पुष्टि की गई है कि आरपीएफ की फ़ील्ड इकाइयों ने 1 मार्च 2022 को देश भर में अभियान शुरू करने से पहले क्षेत्र, डिजिटल दुनिया और साइबर दुनिया से जानकारी एकत्र की है, फिर समेकित की है, फिर जाँच की है और उसके बाद में उसका विश्लेषण किया है। तो ऑपरेशन जो अवेलेबल है, इसका संबंध किससे है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सर्विसेज़ के द्वारा ये चलाया गया है। चलिए टॉप फाइव कैंपेन के बारे में अब हम बात कर लेते हैं। Which mission has been started by the central government to bring back Indian citizen trapped in the war affected country Ukraine? तो इसे क्या नाम दिया गया था? ऑपरेशन गंगा इसे नाम दिया गया था। Which ministry has launched the Bhasha certificate selfie campaign to emphasize on the promotion of Indian language? तो ये चलाया गया था, ये लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ़ एजुकेशन के द्वारा। Which organization has launched Quit Tobacco app under the Commit to Quit campaign? तो ये लॉन्च किया गया है WHO के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। Which bank has launched Jeeva program to promote natural farming? तो ये लॉन्च किया है National Bank for Agriculture and Rural Development के द्वारा। Under the Jal Jeevan Abhiyan which has become the hundred district of India to have water at every home तो ये कौन सा बना है? चंबा बना है हिमाचल प्रदेश का। थर्ड नंबर क्वेश्चन है when is the National Maritime Day 2022 celebrated राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 2 अप्रैल को। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल्स हम इस डे के बारे में बात करें तो भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस हर साल 5 अप्रैल को ये मनाया जाता है और इस साल इसका 59 एडिशन था। और राष्ट्रीय समुद्री दिवस हर साल अंतर महाद्वीपीय वाणिज्य और वैश्विक अर्थव्यवस्था को दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक माल परिवहन के सबसे सुव्यवस्थित और सुरक्षित और मज़बूत पर्यावरण के अनुकूल दृष्टिकोण के रूप में समर्थन करने में जागरूकता को चित्रित करने के लिए ये जो दिन है, ये मनाया जाता है।
राष्ट्रीय समुद्री दिवस का जो थीम है इस बार की वो रखी गई है sustainable shipping beyond COVID 19। Covid 19 से परे सतत शिपिंग है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस पहली बार 5 अप्रैल 1964 को ये मनाया गया था और इस बार का कौन सा एडिशन है? 59 इस बार इसका एडिशन है। और भारतीय नौवहन की गाथा पहली बार 5 अप्रैल 1919 को शुरू हुई थी, जब the Scindia steam navigation company limited के पहले जहाज एसएस लॉयल्टी ने मुंबई से यूनाइटेड किंगडम की यात्रा की थी। और इस दिन वरुण नामक पुरस्कार उन लोगों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने भारतीय समुद्री क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान दिया हो। तो जो राष्ट्रीय समुद्री दिवस है ये 5 अप्रैल को मनाया जाता है। फोर नंबर क्वेश्चन है, which state has topped among the states with the lowest unemployment rate in India? Bharat में सबसे कम बेरोजगारी दर वाले राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो सबसे कम जो बेरोजगारी देखी गई है ये छत्तीसगढ़ के अंदर देखी गई है। 20 का करेक्ट आंसर है। छत्तीसगढ़ में इस मार्च में 0.6 फीसदी बेरोजगारी दर दर्ज की गई है, जो अब तक का सबसे कम है। और centre for monitoring Indian economy के आंकड़ों के अकॉर्डिंग मार्च 2022 में भारत में कुल बेरोजगारी दर गिरकर 7.6% हो गई है और फरवरी 2022 में ये जो दर है ये 8.10% थी। मार्च 2022 में हरियाणा में सबसे अधिक बेरोजगारी दर पाई गई है, जिसका है 26.7% दर्ज की गई है। इसके बाद दूसरे स्थान पे आता है राजस्थान, जहां पे 25% बेरोजगारी दर दर्ज की गई है। और फिर है जम्मू और कश्मीर, ये भी 25% यहाँ पे दर्ज की गई है। तो राजस्थान और जम्मू कश्मीर इसके अंदर सेकंड पोजीशन पे आते हैं। बिहार इसके बाद में आता है, जहां पर 14.4% जो बेरोजगारी दर है। त्रिपुरा के अंदर 14.1% है और पश्चिम बंगाल के अंदर 5.6% दर्ज की गई है। और सीएमआईआई मुंबई स्थित एक स्वतंत्र गैर सरकारी संस्था है जो एक आर्थिक थिंक टैंक के साथ साथ एक व्यावसायिक सूचना कंपनी दोनों के रूप में ये काम करती है। चलिए इंडेक्सेस से रिलेटेड क्वेश्चन है तो टॉप 5 रिपोर्ट के बारे में हम बात कर लेते हैं। Which state has topped in the Export Readiness Index 2021 released by NITI Aayog? तो ये जिस पे टॉप पे कौन आया है तो इसके अंदर आया है Gujarat. Which has become the world's most polluted capital in the world? Air quality report released by IQ Air 2021. तो इसके अंदर आया है, सबसे टॉप पे आया है New Delhi. Which country has become the world's most polluted country in the world? Air quality report 2021 released by Swiss firm IQ Air. तो इसके अंदर आया है बांग्लादेश, सबसे पॉल्यूटेड कंट्रीज के अंदर आया है। What is the rank of India in the Global Home Price Index Q4 2021 released by Knight Frank? तो इसके अंदर जो भारत की जो रैंक है ये आई है 51 पोजीशन पे।
What is the rank of the India in the list of happy countries according to World Happiness Index 2022? तो इसके अंदर जो आया है इंडिया की रैंक 136 नंबर पे आई है। फाइव नंबर क्वेश्चन है who has written the book Queen of Fire? Queen of Fire नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये जो बुक लिखी गई है ये देविका रंगाचार्य के द्वारा लिखी गई है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। पुरस्कार विजेता बच्चों की लेखिका और इतिहासकार देविका रंगाचारी ने क्वीन ऑफ फायर नामक एक नया उपन्यास लिखा है जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की कहानी का अन्वेषण करती है। ये जो बुक है ये रानी लक्ष्मीबाई की रानी, सैनिक और राजनेता के रूप में यात्रा पर केंद्रित है और ये बुक इस बात का विस्तृत विवरण प्रदान करती है कि कैसे रानी ने एक विधवा के रूप में राज्य पर अधिकार कर लिया और ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह करने के लिए क्रांतिकारियों में शामिल हो गई। सिक्स नंबर क्वेश्चन है who has become the prime minister of Hungary? Hungary के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं विक्टर ऑर्बन। बीस का करेक्ट आंसर होगा। हंगरी के प्रधानमंत्री विक्टर ऑर्बन ने 2022 के लिए देश के आम चुनाव में शानदार जीत से कार्यकाल में लगातार ये चौथी बार ये जीते हैं और मई 2010 में प्रधानमंत्री की भूमिका संभालने के बाद से अट्ठावन वर्षीय पहले से ही यूरोपीय संघ में सरकार के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले प्रमुख हैं। हंगरी की बात करें तो Hungary is located in the continent of Europe और इसकी कैपिटल है बुडापेस्ट और यहाँ पे करेंसी जो चलती है ये चलती है फॉरेन और यहाँ की प्रेसिडेंट कौन बनी है? तो ये बनी है कैटलिन नोवाक बनी है। कैटलिन नोवाक को यूरोपीय संघ की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में अभी अपॉइंट किया गया था। पिछले Current affairs में हमने ये पढ़ा था। सेवन नंबर क्वेश्चन है where is the fourth edition of India Boat and Marine Show held? India Boat and Marine Show का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है कोची केरला के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। India Boat and Marine Show का चौथा संस्करण केरल के कोची के बोलगट्टी प्ले पैलेस में आयोजित किया गया था और आईबीएमएस भारत की एकमात्र और सबसे प्रभावशाली नाव और समुद्री उद्योगों से संबंधित प्रदर्शनी होती है और ये जो आयोजन है ये कोची स्थित क्रूज एक्सपो द्वारा आयोजित किया गया था और आईबीएमएस 2022 ने देश भर के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय ब्रांडों के साथ साथ स्वदेशी नाव निर्माताओं को प्रदर्शित किया है और एक्सपो में पूरे भारत से लगभग 45 प्रदर्शकों और दो अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शकों ने इसके अंदर भाग लिया है। चलिए टॉप फाइव कॉन्फ्रेंसेस की हम बात कर लेते हैं जो अभी रिसेंटली हुए हैं। Where was the Devayatanam conference of Indian temple architecture inaugurated by the Ministry of Culture? तो ये कहाँ पे हुई है? ये हुई है हम्पी कर्नाटका के अंदर। Since when has the twenty first global sustainable development summit been organised? तो ये हुआ है 16 से 18 फरवरी के बीच में। The first global summit to Reimagine museum in India will be organised by which ministry? तो ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा ये किया गया था। भारत में जो संग्रहालयों की पुनर्कल्पना के लिए जो पहला वैश्विक जो शिखर सम्मेलन है ये किया गया था संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। Which country has presides over the One Ocean Summit 2022 to preserve the oceans? तो ये जो है ये कहाँ पे किया गया है? तो ये की है इसकी अध्यक्षता फ्रांस के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। Who has hosted the first India Central Asia Summit? पहले भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो ये की है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। एट नंबर क्वेश्चन है, from which district Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath has started school Chalo Abhiyan? Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्कूल चलो अभियान को किस जिले से शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा श्रावस्ती, उत्तर प्रदेश से इसको स्टार्ट किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनपद श्रावस्ती से जो प्रदेशव्यापी अभियान है स्कूल चलो अभियान, इसको शुरू यहाँ से किया है। और इस अभियान के अंदर होने क्या वाला है, तो इसके अवसर पर उन्होंने कहा है कि अगले एक महीने में चलने वाले इस अभियान में घर घर जाकर दस्तक दी जाएगी और पूछा जाएगा कि कोई बच्चा ऐसा तो नहीं है जो स्कूल जाने से वंचित रह गया हो, और उस बच्चे को स्कूल ले जाना, स्कूल में उसका रजिस्ट्रेशन कराना, उसे यूनिफॉर्म और किताबें, बैग आदि जो फैसिलिटीज है ये प्रोवाइड करवाना इस कैंपेन के अंदर किया जाएगा। स्कूल चलो अभियान है ये उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जो जनपद है यहाँ से स्टार्ट किया गया है। चलिए उत्तर प्रदेश की बात हो रही है तो उत्तर प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश की जो कैपिटल है यह है लखनऊ, और यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन बन गए हैं? योगी आदित्यनाथ बन गए हैं जो बीजेपी पार्टी से है। और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है। Chief justice of Allahabad Uttar Pradesh high court तो ये है राजेश बिंदल। और यहाँ पे 80 लोकसभा सीट्स है, राज्यसभा सीट्स यहाँ पे 31 है और 403 यहाँ पे विधानसभा सीट है। वन नेबरिंग कंट्री की बात करें तो नेपाल है। Uttar Pradesh is bordered by 8 state, तो ये है उत्तर उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड और बिहार है। If Delhi is merged, there are 9 neighboring state of Uttar Pradesh, but Delhi has not yet received full statehood. मतलब दिल्ली को अगर मिला दे तो उत्तर प्रदेश के 9 जो नेबरिंग स्टेट है ये हो जाएंगे, लेकिन अभी दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त नहीं हुआ है, तो इसलिए ये कितना माना जाएगा, 8 स्टेट ही इसके अंदर माने जाएंगे। और उत्तर प्रदेश की बात हो रही है तो यहाँ के जो प्रमुख लोक नृत्य है इसके अंदर आता है कर्मा, शैली, डठिया, गरकहरी, चोलर, लठमार, दिवाली, घोड़ा यहाँ के जो, अ, मेन जो लोक नृत्य है इसके अंदर आते हैं। और यहाँ की जो एयरपोर्ट की हम बात करें तो जो चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट है ये लखनऊ के अंदर है।
और लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट यहाँ पे है वाराणसी के अंदर। नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड जो एयरपोर्ट है ये जेवर के अंदर है, तो ये यहाँ पे सिचुएटेड है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, who has launched Kaval Uthavi app for the public during emergency? आपातकाल के दौरान जनता के लिए कावल उथवी ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है एम के स्टालिन के अंदर के द्वारा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तमिलनाडु के पुलिस के कावल उथवी ऐप को मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने लॉन्च किया है, जो 60 क्षेत्रों में आम जनता की मदद करने वाला है। और तमिलनाडु पुलिस के ऐप को 60 सुविधाओं के साथ में इसको लॉन्च किया गया है ताकि जनता, विशेषकर महिलाओं को सार्वजनिक सहायता प्राप्त करने में सक्षम बनाया जा सके। और ऐप में एक आपातकालीन सहायता और एक डायल सुविधा है और डायल 100 सुविधाओं को ऐप के साथ एकीकृत किया गया है। और ऐप को गूगल प्ले स्टोर से मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है। और ऐप में अन्य सुविधाओं में एक पुलिस स्टेशन लोकेटर, नियंत्रण कक्ष निर्देशिका, साइबर वित्तीय संबंधित शिकायतें, अन्य आपातकालीन हेल्पलाइन, वाहन सत्यापन, यातायात उल्लंघन के लिए जुर्माना का ई भुगतान, गुम दस्तावेज रिपोर्ट, टीएन पुलिस नागरिक ऐप, 112 भारत ऐप और अन्य संबंधित विशेषताएं इस ऐप के अंदर शामिल होने वाली है। चलिए टॉप 5 ऐप और पोर्टल्स की हम बात कर लेते हैं। Which institute has launched Kisan app to provide meteorological information up to the block level to the farmers? किसानों को ब्लॉक स्तर पर मौसम संबंधी जो इंफॉर्मेशन है ये प्रोवाइड करवाने के लिए किसान ऐप को कौन से संस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है आईआईटी रुड़की के द्वारा। India's first police to introduce smart card arms licence, तो ये कौन सी है? दिल्ली पुलिस है। Which organization has launched the Quit Tobacco app under the Commit to Quit campaign? तो ये कौन सी है? WHO है। Launch the Take a Break feature, तो ये किसने लॉन्च किया है? Take a Break feature Instagram के द्वारा। Which organization has launched India's first AI based job platform Swarajability for person with disabilities, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो ये लॉन्च किया है Indian Institute of Technology Hyderabad, IIT Hyderabad के द्वारा। 10 नंबर क्वेश्चन है, by what name has the domestic e commerce company Flipkart launched a new platform for the development of rural area and womens? ग्रामीण क्षेत्रों और महिलाओं के विकास के लिए घरेलू ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने किस नाम से एक नया प्लेटफॉर्म शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है फ्लिपकार्ट फाउंडेशन के नाम से। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। घरेलू ई कॉमर्स दिग्गज फ्लिपकार्ट समूह ने ग्रामीण क्षेत्रों में विकास पर ध्यान केंद्रित करने और महिलाओं और अन्य वंचित समुदायों के लिए विकास के अवसरों तक समाज पहुंच प्रदान करने के लिए एक नया मंच फ्लिपकार्ट फाउंडेशन का गठन और इसको लॉन्च किया है। और फ्लिपकार्ट फाउंडेशन का जो लक्ष्य है ये आने वाले दशक में फ्लिपकार्ट की सीखों का उपयोग करते हुए कई क्षेत्रों में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से 20 मिलियन लोगों के जीवन को सकारात्मक रूप से प्रभावित करना है।
चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के नए कमांडेंट कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा अजय कोचर बने हैं, इसका करेक्ट आंसर है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खदान कार्य में सहायता दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 4 अप्रैल को। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना का फसल बीमा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, किसने मियामी ओपन टेनिस खिताब 2022 जीता है? तो ये जीता है ईगा स्वीटेक के द्वारा जीता गया है। इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने पहला शी ऑटो स्टैंड स्थापित किया है? तो ये स्थापित किया गया है आंध्र प्रदेश के अंदर। बीस का करेक्ट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य का चंद्रपुर जिला दुनिया में तीसरा सबसे गर्म स्थान दर्ज हुआ है? तो ये है महाराष्ट्र के अंदर। बीस का करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, तिरासीवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा शिलोंग मेघालय के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, लोगों को अपनी पसंद के मंदिरों के दर्शन करवाने के लिए मंदिर 360 वेबसाइट को किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है मीनाक्षी लेखी के द्वारा। बी इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, crunch time Narendra Modi national security crisis नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये जो बुक लिखी गई है ये डॉक्टर श्री राम चोलिया के द्वारा लिखी गई है। डी इसका करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, चौसठवें वार्षिक ग्रेमी पुरस्कार समारोह का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो ये हुआ है लास वेगास के अंदर। डी इसका करेक्ट आंसर है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। महिलाओं के खिलाफ उत्पीड़न और अत्याचार को रोकने के आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम ओबाव कला को किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आपके लिए आज का study gloss question. Football tournament AFC महिला एशिया कप भारत 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.